आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Electrical मेंटेनेंस technicians या फिर electricians जो भी मैन लोग MANUFACTORING इंडस्ट्रीज़ में जॉब करते हैं या करना चाह रहे हैं या फिर अदर जगहों पे कहीं पे भी मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में अगर वो जॉब करते हैं या करना चाह रहे हैं तो उनकी क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहती हैं, ड्यूटीज़ रहती हैं और कैसे क्या-क्या तरह के काम उनको करने होते हैं, तो उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या वहाँ काम करना होता है उनको डे टू डे लाइफ में जो भी है कैरीड आउट क्या होते हैं, मेंटेनेंस एक्टिविटीज़ करने होते हैं, टेस्टिंग्स करने होते हैं। मीन्स जो भी काम, जो भी प्लानेड या फिर अनप्लानेड जो भी डाउन टाइम्स आते हैं या मशीनरी में कोई प्लानिंग करके उसमें मेंटेनेंस करना होता है किसी मशीन्स में, या फिर अनप्लानेड जो भी अचानक से कहीं भी कोई मशीन बंद हो जाती है, वो प्लानिंग में नहीं होती है, उस पर काम करना होता है। वो कुछ भी हो सकता है, वो हो सकते हैं पावर जनरेटर्स हो सकते हैं, पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो सकते हैं या पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड्स हो सकते हैं, अपने जो भी केबल्स हो सकती हैं, मोटर्स हो सकते हैं, पैन कंट्रोल पैनल्स हो सकते हैं आपके। तो इन सब जगहों पे आपको क्या है कंट्रोल जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, रिलेज हैं या फिर इस तरह की चीज़ों पे जब भी है एम सी बीज़ हैं, तो इनमें सब में आपको क्या रिपेयर करना है, रिप्लेस करना है या फिर उनके मेंटेनेंस करने हैं या फिर उनको मॉडिफाई करने हैं। तो ये सारी चीज़ों में जो काम करने होते हैं डे टू डे लाइफ में, वो Electrical जो भी जो maintenance department, electrical maintenance department technician या electrician के रोल रहते हैं। दूसरे नंबर पे आ जाता है हमारा फॉल्ट फाइंडिंग करना होता है, रिपेयर, रिपेयर करना होता है। उस जो भी सिस्टम में मशीन्स लगी हैं उनके मशीन्स के पार्ट्स को हो सकता है पैनल्स में हो सकता है, वो डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में हो सकता है, वो जो भी मोटर्स में अगर कहीं भी कनेक्शंस में है, वो तो जो भी टेस्टिंग है, इक्विपमेंट्स हैं, रिपेयर्स करने हैं, उनके फॉल्ट फाइंडिंग करने हैं। तो फॉल्ट फाइंडिंग करने के बाद उसको रिपेयर करना है, रिपेयर करने के बाद सिस्टम को, इक्विपमेंट को, उनके पार्ट्स को वो करना होगा। उसके अलावा आपको क्या करना होगा कि वहाँ पर मॉडिफाई करने होंगे, कई बार पैनल्स में मॉडिफिकेशन करने होते हैं। आपको जो भी रेंज बढ़ाई गई, अगर आगे भी मोटर्स की रेंज बढ़ा दी गई, पहले जो मोटर लगी थी कम रेटिंग की लगी थी और आप हायर रेटिंग की लगा दी गई, तो उसके बेस पे आपको मॉडिफाई करने होंगे पैनल्स में, केबल्स पे जो भी है केबल हाई रेटिंग की डालनी होंगी वहाँ पर आपको, जो भी एम सी बीज़ हैं, कॉन्टेक्टर्स हैं, रिलेज हैं, तो वो चीज़ें आपको हायर रेटिंग के चेंजेस करने होंगे। तो वो स्पेस में उस पैनल पे वहाँ पर आपको चेंजेस करने होंगे जो पुराने लगे होंगे, तो वो मॉडिफाई में करने होंगे। उसके बेस पे अगर कहीं भी प्रॉब्लम आती किन्हीं जगहों पे, जो भी कॉन्टेक्टर्स में, रिलेज में, मोटर्स में, केबल्स में या किसी भी पैनल में, तो वहाँ रिपेयर, अगर जहाँ भी रिपेयर एक्टिविटीज़ रिपेयर हो सकता है तो वहाँ रिपेयर करने हैं वो इक्विपमेंट्स को, मशीन्स को, उसके पार्ट्स को, तो ये आ जाता है। उसके बाद आ जाता है आपको पार्टिसिपेट करना होता है रिस्क असेसमेंट में, जो भी जॉब परफॉर्म करने जा रहे हैं, प्लान करने जा रहे हैं, तो उसमें रिस्क असेसमेंट करना होता है उससे कि इस जॉब, जो भी जॉब हम करने जा रहे हैं या हमारी टीम करने जा रही है, जिस टीम के साथ हम करने जा रहे हैं, उसमें क्या-क्या दिक्कतें आ सकती हैं उस मशीन से रिलेटेड, वो पैनल में हो सकता है, उसको क्या नुकसान हो सकता है, ह्यूमन से जो लोग काम करने वाले हैं उनसे उस मशीन को क्या दिक्कत हो सकती है, वो चाहे पैनल्स में हो सकता है, केबल्स में हो सकता है, मोटर्स पे हो सकता है, या फिर कोई भी एमसीबी, कॉन्टेक्टर, रिलेज, इस तरह की चीज़ों को क्या नुकसान पहुँच सकता है अगर वो सही से नहीं लगाए गए या उन्हें लूजनेस छोड़ दिया गया, कुछ भी होता है लूज छोड़ दिए गए या उनके ओपन कनेक्शन छोड़ दिए गए, तो क्या दिक्कतें हो सकती हैं। दूसरा तरह के रिस्क असेसमेंट किया जा सकता है कि ह्यूमन को मशीन के थ्रू ह्यूमंस को क्या दिक्कत होगी अगर उनके गार्ड्स नहीं लगाए जाते हैं, अगर वायर ओपन छोड़ दिए जाते हैं तो पैनल्स पे, या फिर वो लूज़ रहते हैं तो वहाँ पर ह्यूमन को कैसे शॉर्ट सर्किट हो सकता है, तो उनको झटका लग सकता है, करंट आ सकता है, मशीन में करंट आ सकता है, तो लोग भी अगर टच करते हैं तो उसको क्या नुकसान हो सकता है। तो इस तरह की जो भी रिस्क असेसमेंट करना होगा करते हैं, उसके बेस पे जो भी मशीन्स के से रिलेटेड रिस्क को मिनिमाइज़ करने के लिए जो भी स्पेयर पार्ट्स होंगे या फिर जो भी कंट्रोल के लिए इन सारे तरह के रिस्क को कंट्रोल करने के लिए क्या क्या चीज़ों, टूल्स एंड टैकल्स के लिए क्या क्या ज़रूरत होंगी, किस तरह की स्किल की रिक्वायरमेंट होगी, वो सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के बाद जो भी परमिट्स हैं उसके हिसाब से परमिट्स लेने होंगे या बनाने होंगे अपने प्रोसेस टीम के साथ मिलके, तो वो सारी चीज़ें भी आ जाती हैं Electrical मेंटेनेंस technician के को पता होना चाहिए या फिर electrician को सारी चीज़ें पता होना चाहिए। इसके साथ साथ उसको क्या होना चाहिए, Electrical ड्राइंग्स के बारे में, उस अपने पैनल्स के ड्राइंग्स के बारे में, वायरिंग ड्राइंग्स के बारे में, चाहे वो पावर से रिलेटेड पावर ड्राइंग्स हो सकती हैं, पावर पैनल की पावर पैनल्स की ड्राइंग्स हो सकती हैं या कंट्रोल पैनल्स की ड्राइंग्स हो सकती हैं, अपने जो भी मोटर्स हैं या जो भी अपने इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए हैं तो उनके उस पैनल के बारे में, उसके ड्राइंग्स के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए कि केबल कहाँ से गई, कहाँ से कहाँ तक गई हुई हैं, जो भी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स हैं उनके बारे में उनको काफ़ी अच्छे ड्राइंग पता होना चाहिए। तो अगर वो पता रहती हैं तो काफ़ी अच्छे से जब भी प्रॉब्लम प्लानेड या अनप्लानेड जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं तो उसके बेस पे वो काम उन पर कर सकते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं जाके। तो ये आ जाते हैं। अगला आ जाते हैं कि जो भी डे टू डे लाइफ में या जो भी सुबह से शाम तक जो भी प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं तो उनकी जो भी काम किए हुए हैं अभी तक को, तो उनकी रिपोर्ट्स भी बनानी होती हैं, जो भी वर्क डन किए गए हैं, वर्क कर दिए गए हैं, तो उनकी सारी रिपोर्ट मेंटेन करनी है, बनानी है अपने आपके लॉगबुक में, अगर हो सकता है कि आपकी जो भी बुक्स में आपको बनानी है या कंप्यूटर पे आपको एक्सेल शीट पे कहीं पे बनानी है, तो वो सारी चीज़ें भी आपको बनाना आना चाहिए या फिर बनाना सीखना चाहिए या उनको हमेशा बनाना चाहिए, क्योंकि उसी के बेस पे नेक्स्ट प्लानिंग जो भी आपने जितना भी काम किया है वो काम करने के बाद आप जब वहाँ लॉगबुक पे डालते हैं तो उसके बेस पे क्या होता है, एक तो सारा का सारा आपने क्या काम जॉब किया, कितने अच्छे से किया, वो सारी चीज़ें आपके लोगों तक पहुंचती हैं। उसके साथ साथ ये भी पहुंचता है कि आपने अभी क्या क्या पेंडिंग छोड़ा है और किस सिचुएशन की वजह से आपसे वो रह गया है। हो सकता है आपको वो स्पेयर पार्ट अवेलेबल नहीं था, वो केबल अवेलेबल नहीं थे, या फिर वो पैनल पे वो आपको स्किल नहीं था, या वो ड्राइंग्स नहीं अवेलेबल थी, या वहाँ कहीं भी ह्यूमन की मैन पावर की सपोर्ट चाहिए थी वो नहीं थी। तो वो सारी चीज़ें जब आप उसमें लिखते हैं तो उसके बेस पे जो भी नेक्स्ट शिफ्ट आती है या नेक्स्ट जो सीनियर टीम होती है वो प्लानिंग करती है और प्लानिंग करके उसके बेस पे उस पर वो चीज़ें अरेंज करने के बाद उन उन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करती है। तो ये सारी चीज़ें भी आ जाती हैं कि आपको हमेशा रिपोर्ट्स भी बनानी चाहिए या बनानी आनी चाहिए या हमेशा उन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए कि मेंटेन करते हैं तो उसके बेस पे फ्यूचर में कभी भी अगले दिन या हो सकता है एक महीने बाद या दो महीने बाद या एक साल बाद जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो उस रिपोर्ट के बेस पे एक्शन लिए जा सकते हैं उस मशीन्स पे।
तो ये ELECTRICAL जो मेंटेनेंस टेक्नीशियंस या इलेक्ट्रीशियंस होते हैं, job responsibility day to day life में उन लोगों की रहती हैं। अगर ये उन लोगों को किसी MANUFACTORING इंडस्ट्रीज़ में काम करना है या अदर जगहों डिपार्टमेंट्स में या जगहों पे कहीं पे भी काम करना है जहाँ पे ELECTRICAL मेंटेनेंस का काम होता है, टेक्नीशियंस की जहाँ रिक्वायरमेंट होती है, तो उनको ये सारी चीज़ें स्किल अपने अंदर लानी चाहिए, सीखनी चाहिए या उनको इसके बारे में पता करके रखना चाहिए ताकि ताकि अगर वो अच्छे से जॉब अपने परफॉर्म कर सकें उस जगहों पे और काफ़ी अच्छे से वो अपनी जो स्किल्स हैं उनको इम्प्रूव और करते जाएं। तो ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, साथ में अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर किसी भी तरह के आपके फीडबैक, सजेशन या कुछ भी हैं वीडियो से रिलेटेड इंप्रूवमेंट में या चैनल से रिलेटेड इंप्रूवमेंट में, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और किसी भी टॉपिक पे अगर वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं।